नमस्कार आदाब मैं हूँ अनुश्कार आयर आप देख रहे हैं मेवात आज तक आए दोस्तों आपको लिए चलते हैं आज हणियारा प्रदेश की जुला मेवात के शहर फिरोजपूर जिरका की ओर जहां पर आज पायल हॉस्पिटल और जच्चा बच्चा केंद खुल चुका है पता चला है कि दिल्ली अलवर हाईवे शहीदी मिनार के नज़ी फिरोजपूर जिरका में सिद आपकी जानकारे के रिवता दें पायल हॉस्पिटल का उदगातन लुहीगा कला गाओ के वर्तमान सरपंच सलीम खान ने रिविन काट कर शिभारं किया है डॉक्टर से आसपास के व्यामिन ने भी सरपंच सलीम खान का जोड़ा स्वागत किया सरपल्च सलीम खान का कहना है कि इस तरीके के छोड़े-छोड़े जच्चा बच्चा केंदर मेवाद में खुलेंगे तो मेवाद की लोगों को दिल्ली अलबर गुरगाओं जिसे शहरों से बच कर यहीं इलाज संभव हो जाएगा इस लौके पर डॉक्टर वीर से ही ने कहा कि यहाँ पर कम तैसों में बहतरीन से बहतरीन इलाज किया जाता है और जच्चा बच्चा के लिए सभी प्रकार के सिवधा उपलब है यहाँ पर डॉक्टर्स का टोटल स्टाफ 11 लोगों का है जिनमें चार फीमेल नर्स काम करती है और वहीं दस बैट का भी इंतिजाम किया गया है तो बहतर होगा कि अपने महिला पेशिंट को पायन हॉस्पिकल में ही ले जाने की कोशिश करे तो रालत नहीं फिर लेकर हाजर होंगे इसी ही एक ताज़ाम देख तब तक आप बने रहें सिर्फ और सिर्फ मेवाद आज तक के साथ हर्यारा मेवाद चे संबादाता उश्द बिस्रू की विशेश रिपोर्ट पचसलु को बुराग साथ तो सार आपके आसपास जिससे पुनहना सिटी है हतीन है आपने उनको छोड़कर फ्रोस्पूरी के चुना था नि मेवाद के लिए चुना था कि मेवाद यह जादा पड़ता इसलिए तो आप उन लोगों के लिए क्या कहना चाहते हो जो बीमार है और वो बड़ी-बड़ी अपनागी करा पाते हैं युवाद या कहना चाहते हो यह कहना चाहते हो यह जो भी मरीज है इसका बड़े वस्पिटल में लाज नहीं हो पाता है वो यहां कम से कम प्रेस्टों है, सस्ता इलाज 20 फेसलिधी के साथ यहां दो तो इस होस्पिटल का ओनर को हुन है? डौक्टर वीर खेंग है अच्छा आपकी होस्पिटल में बेड कितने अंसपिटला दस बेड तो अब आप 20 रू से रेगुलर अपडाउन करते हैं नहीं रेजिजेंट्स करते हैं कोई भी आपर आएगा उसको मतलब संतुष्टर इलाज किया जाएगा और मतलब सेवा का मौत देंगे तो उसकी सेवा जरू करेंगे अब तो गाम कौन सा है मेरा गाम नहीं राएगा नहीं दा से यहां पर आएगा है तो हमारे पेज को लाइक कीजिए शेयर कीजिए यदि इस वीडियो को यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बैल आइकन गंटी को दबा दीजिए त आप हमारे चैनल की मदद कीजिए तो फिलहाल इतना ही फिर लेकर हाजिर होंगे देश और दुनिया से जोड़ी ताज़तरीन खबर हैं तब तक आप बने रहे हैं सिर्फ और सिर्फ मेवाद आज तक के साथ